सभी को नमस्कार। कल 27 मई को Rotary Club RID 3120 के डीजीई रोटेरियन के के श्रीवास्तव जी के द्वारा Rotary India Water Mission RIWM पर एक वेबिनार आयोजित किया गया, जिसके chief guest PDG Rotarian Ranjan Dhingra ji थे, जो कि आरआईडब्ल्यूएम के चेयरमैन भी हैं। इस वेबिनार में आरआईडी 3120 के पदाधिकारियों के अतिरिक्त 100 से अधिक elect president, secretaries, AGs, ATs, coordinators, club chairman आदि सम्मिलित हुए। Rotary India Water Mission के keynote speaker PDG Rotarian Arun Kumar Jain ji थे, जिन्होंने आरआईडब्ल्यूएम मिशन पे अपना बहुत ही सुंदर प्रेजेंटेशन दिया। जैसा कि हम सभी को ज्ञात है कि रोटरी इंडिया के द्वारा 2020 और 2025 के मध्य आठ वर्टिकल्स डिसाइड किए गए हैं, जिसके ऊपर रोटरी इंडिया के डिफरेंट क्लब्स को प्रोजेक्ट्स करने हैं। ये भी कहा गया कोई ज़रूरी नहीं है कि हर एक क्लब को सभी वर्टिकल्स पे प्रोजेक्ट्स करने हैं, काम करना है। इन आठ वर्टिकल्स में से किसी पे भी जो वहाँ की लोकल नीड्स हो, जैसे रिसोर्सेस अवेलेबल हैं, बजट के अनुसार कोई भी इनमें से वर्टिकल सेलेक्ट करके उस पर काम किया जा सकता है। तो वाटर मिशन भी उन्हीं में से एक वर्टिकल है जिस पे सेमिनार हुआ। ये बताया गया कि सभी वर्टिकल्स में वाटर मिशन वर्टिकल काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अन्य सभी वर्टिकल्स में कहीं ना कहीं वाटर किसी न किसी रूप में लिंक्ड है। पानी हर जगह है। अर्थ का 75 परसेंट जो सरफेस है वो पानी से ढका हुआ है। 95 परसेंट जो पानी है वो ओशियंस में है। बाकी पाँच परसेंट केवल जो है वो नदियों में या तालाब में या झरनों में, अन्य स्रोतों में है। इनका मात्र तीन परसेंट पानी जो है वो पीने लायक है। हमारे खुद ह्यूमन बॉडी का बाई वेट जो है 66 परसेंट पानी है। इंडिया में इस समय जो करंट वाटर सिनेरियो है 2011 में पानी की 1545 क्यूबिक मीटर पर ईयर उपलब्धता थी, जो कि 2025 में 1340 और उसके बाद 2050 में 1140 हो जाने की संभावना है, जबकि इंटरनेशनल नाम 1700 का है।
पानी जो हम लोग यूटिलाइज़ करते हैं उसका 9 परसेंट डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए, दो परसेंट जो है इंडस्ट्रीज़ पर्पज़ के लिए और बाकी 89 परसेंट पानी इरिगेशन में इस्तेमाल होता है। तो जहाँ सबसे ज़्यादा पानी का इस्तेमाल होता है, यूटिलाइजेशन होता है, वहाँ पे इसको सबसे ज़्यादा कंजर्व करने की आवश्यकता है। इंडिया में वाटर टेबल की स्थिति काफ़ी चिंताजनक है। ऐसा अध्ययन किया गया है कि 6600 यूनिट्स में से 1071 यूनिट्स ऐसे हैं जहाँ पे पानी पूरी तरीके से एक्सप्लॉइट हो चुका है। 217 यूनिट हैं जो कि क्रिटिकल स्टेज में है, जहाँ 90 परसेंट तक पानी एक्सप्लॉइट हो चुका है। छः सौ सत्तानवे ऐसे यूनिट्स हैं जहाँ पे 70 से 100 परसेंट तक पानी का एक्सप्लॉयटेशन हो चुका है और इसके अलावा बाकी कई ऐसे यूनिट्स हैं जो कि अलर्ट की स्थिति में हैं। भारत में पीने वाले पानी की इस कठिन समस्या को देखते हुए रोटरी इंडिया ने 11 सितंबर 2019 को Rotary India water mission start किया। इस वर्टिकल में पांच अन्य वर्टिकल जोड़े गए हैं जो डब्ल्यू ए टी ई आर से स्टार्ट होते हैं। वाटर इंडिया मिशन में डब्ल्यू का मतलब है वाटर शेड डेवलपमेंट, ए यानी अवेयरनेस, ट्री यानी transformation of water bodies, E यानी एफिशिएंट यूज़ ऑफ वाटर और आर यानी रेन वाटर हार्वेस्टिंग। ये पांच वर्टिकल्स हैं रोटरी इंडिया वाटर मिशन के। वाटर शेड डेवलपमेंट का उद्देश्य है कि जो पानी बारिश के माध्यम से नीचे गिरता है शहरों में, गांव में, पहाड़ों पर, उसका ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा कंजर्व करना, कैप्चर करना। इस बारिश के पानी के साथ जो ज़मीन की मिट्टी का इरोज़न होता है, सॉइल इरोज़न होता है, उसको रिड्यूस करना। ज़मीन की ऊपरी सतह का जो इरोज़न होता है उसमें काफ़ी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उन न्यूट्रिएंट्स को बचाना। एग्रीकल्चर जो यील्ड्स है इसकी वजह से काफ़ी कम हो जाती है, उसको इंक्रीज़ करना और पूरे इकोसिस्टम को कैसे फ़ायदा मिल सकता है, ये वाटर शेड डेवलपमेंट का उद्देश्य है। वाटर शेड डेवलपमेंट के लिए पांच तरीके हैं जिनको अपना के बारिश के पानी को काफ़ी हद तक कंजर्व किया जा सकता है, जिसमें सबसे पहले है चेक डैम्स का उपयोग करना। दूसरा तरीका है पॉन्ड्स यानी टैंक्स का इस्तेमाल करना, तालाबों का इस्तेमाल करना। तीसरा है गेबियन स्ट्रक्चर्स, चौथा है ट्रेंचेस का प्रयोग करना और पांचवा है अर्थन बंडिंग का इस्तेमाल करना।
जो इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं वाटरशेड डेवलपमेंट के, पहला है ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करना। जब पानी अधिक मात्रा में ग्राउंड के अंदर होगा तो उससे फूड का, फॉडर का, फ्यूल का प्रोडक्शन बढ़ेगा और जब पानी की उपलब्धता अधिक होगी तो उससे फॉरेस्ट भी ज़्यादा होंगे और उससे वाइल्ड लाइफ का प्रिजर्वेशन होगा। नहीं तो पानी की कमी की वजह से बहुत सारे जंगल नष्ट हो रहे हैं, जिसकी वजह से वहाँ रहने वाले जो वाइल्ड लाइफ प्राणी हैं वो भी गायब हो रहे हैं, वो भी इधर उधर नष्ट हो रहे हैं। इसके अलावा सॉइल इरोज़न जो हो रहा है उसको कंट्रोल करना, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन को ये मदद करता है जब पानी उपलब्ध होता है। और इसके अलावा रिक्रिएशन फैसिलिटीज़ को बढ़ावा दिया जा सकता है पानी के मदद से। वाटरशेड डेवलपमेंट के जो डिफरेंट स्टेप्स हैं, सबसे पहला स्टेप होता है साइट का सिलेक्शन करना कि कहाँ पे हमें प्रोजेक्ट करना है। इसके लिए रोटरी इंडिया ने ऑलरेडी गवर्नमेंट से बात कर रखी है। गवर्नमेंट का भी अपना एक वाटर मिशन है, उन्होंने साइट्स के लिए एक लिस्ट बना रखी है कहाँ कहाँ पे डैम के माध्यम से या तालाब बना के या किसी अन्य तरीके से पानी को कंजर्व किया जा सकता है, बचाया जा सकता है। तो रोटरी और गवर्नमेंट के बीच में एक तरीके से टाई अप हुआ है कि जितने प्रोजेक्ट्स गवर्नमेंट को करने हैं उसका टेन परसेंट जो है वो रोटरी उसमें अपना सहयोग देगी। साइट सिलेक्शन के अलावा रिसोर्सेज का सर्वे, इसमें लोगों का पार्टिसिपेशन काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और वाटरशेड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट प्लान ये इसका चौथा स्टेप और पांचवा ट्रीटमेंट ऑफ वाटरशेड्स है। इस पे जो आने वाले खर्चे हैं उसको डिस्कस किया गया। ये डिपेंड करता है कि प्रोजेक्ट किस लेवल का जो है वो लिया जा रहा है, छोटा या बड़ा। जैसे चेक डैम जो है उसको बनवाने में पाँच लाख से लेकर पचास लाख तक खर्चा आता है। एक तालाब को, टैंक को बनाने में भी पचास हज़ार से लेकर दो लाख तक का खर्चा आ सकता है। डिपेंड करता है कि टैंक का साइज़ क्या है। जो चेक डैम्स रोटरी इंडिया ने चिन्हित किए हैं, जो उसे करने हैं, वो लगभग सत्रह सौ चालीस हैं। इसमें से करीबन डेढ़ सौ ऐसे चेक डैम्स हैं जो कि उत्तर प्रदेश में बनने हैं रोटरी इंडिया के माध्यम से। इसके लिए R I D three one two zero को ये ज़िम्मेदारी दी गई है कि वो इन चेक डैम्स को विभिन्न क्लब्स के माध्यम से बनवाए। शेड डेवलपमेंट के अलावा अगला वर्टिकल है ए से अवेयरनेस, जिसके माध्यम से रोटरी मेंबर्स का स्वयं और आम जनता में पानी के कंजर्वेशन और मैनेजमेंट को लेके अवेयरनेस को फैलाना, न सिर्फ अवेयरनेस बल्कि पानी के प्रति रिस्पेक्ट को भी जागृत करना, जिससे कि लोगों का एटीट्यूड और बिहेवियर पानी के प्रति परिवर्तित हो सके।
अवेयरनेस के जो विभिन्न तरीके हैं उसमें एक तो बताया गया कि क्लब लेवल पे सेमिनार्स वगैरह का आयोजन किया जा सकता है। इसके अलावा ब्रोशर्स हैं, फ्लायर्स हैं, इनका डिस्ट्रीब्यूशन किया जा सकता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, क्लब लेवल पे, या फिर रैलीज़ निकाली जा सकती हैं, जैसा कि पोलियो मिशन में अवेयरनेस के लिए रैलीज़ निकाली गई थी जिनका काफ़ी अच्छा प्रभाव पड़ा, या स्कूल्स लेवल पे पोस्टर, स्लोगन, डिबेट्स वगैरह का आयोजन किया जा सकता है, या फिर सबसे अच्छा आजकल जो सशक्त माध्यम है अवेयरनेस के लिए वो है सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर या व्हाट्सएप का यूज़ किया जा सकता है, या फिर प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक माध्यम का भी प्रयोग किया जा सकता है अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए। वाटर कंजर्वेशन के अवेयरनेस से रिलेटेड दूसरे तरीके हो सकते हैं कि जो ऑलरेडी कुछ एनजीओस इसमें काम कर रहे हैं उनके साथ टाई अप्स किए जा सकते हैं, नॉन कन्वेंशनल मीडिया है उनका इस्तेमाल किया जा सकता है, या कुछ सेलिब्रिटी इंडोर्समेंट किए जा सकते हैं, जैसे अमिताभ बच्चन को इसमें लिया गया है रोटरी के इस मिशन के साथ, या बहुत सारी जो कॉरपोरेट कंपनीज़ हैं वो सी एस आर पार्टनरशिप्स करती हैं, ये सबसे अच्छा माध्यम है, इसका उपयोग किया जा सकता है, या कुछ लोकल गवर्नमेंट बॉडीज़ हैं उनके साथ टाई अप्स किए जा सकते हैं। ये भी बताया गया कि आर आई डब्ल्यू एम का अपना एक फेसबुक का ऑफिशियल पेज भी है, R I W M official करके, और ये कहा गया कि सभी रोटरी के मेंबर्स इस पेज पे ज़रूर जाएं, सर्च करें R I W M official करके, और इस पेज पे जाके इस पेज को लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल्स में भी इसे ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में अवेयरनेस फैले। रोटरी के द्वारा किए जा रहे जो R I W M mission के तहत काम है उसकी लेटेस्ट जानकारी इस पेज पे मिलती रहेगी। आर आई डब्ल्यू एम का ट्विटर हैंडल भी है आर आई डब्ल्यू एम के नाम से, उसको भी एक्सेस किया जा सकता है। वाटर मिशन का तीसरा वर्टिकल है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ वाटर बॉडीज़। बहुत सारे वाटर बॉडीज़ जो पहले अच्छे स्थिति में थे लेकिन उनमें पानी का लेवल काफ़ी कम हो गया, उनका फिर से जो है पुनरुद्धार करना, ट्रांसफॉर्मेशन करना, और कुछ उदाहरण दिए गए जो ऐसा किया भी गया है सक्सेसफुली, जैसे कि राजस्थान जयपुर में मान सागर लेक का पुनरुद्धार किया गया है। उसी तरीके से आंध्र प्रदेश में तेनाली में पिन्नपडू तालाब का पुनरुद्धार किया गया है। वाटर बॉडीज़ के ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है। सभी शहरों में, गांव में कई जगह ऐसे वाटर बॉडीज़ मिल जाएंगे, ऐसे तालाब मिल जाएंगे जिनका पुनरुद्धार किया जा सकता है।
वाटर बॉडीज़ के ट्रांसफॉर्मेशन से संबंधित जो विभिन्न स्टेप्स हैं, उनको भी डिस्कस किया गया। वाटर बॉडीज़ के ट्रांसफॉर्मेशन से क्या फ़ायदे हैं, इसको बताया गया कि इससे स्टोरेज ऑफ वाटर जो है बढ़ेगा, ड्रिंकिंग वाटर जो है इससे प्रोवाइड होगा, ग्राउंड वाटर लेवल इससे रिचार्ज होगा, एनिमल्स हैं, कैटल्स हैं, बर्ड्स हैं, उनके लिए पानी उपलब्ध होगा, इरिगेशन के लिए पानी उपलब्ध होगा और इसके अलावा रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ के लिए भी पानी उपलब्ध होगा। उनके किनारे किनारे जो है वो लोगों के टहलने के स्थान बनाए जा सकते हैं। वाटर बॉडीज़ के ट्रांसफॉर्मेशन पे क्या खर्चा आएगा, क्या कॉस्ट आएगी, इसको भी डिस्कस किया गया। जैसे एक लेक का ट्रांसफॉर्मेशन करना है तो उस पर पच्चीस एकड़ की अगर झील है तो उस पर एक लाख से दो लाख तक का खर्चा आ सकता है। पॉन्ड ट्रांसफॉर्मेशन है तो उस पर दो लाख से पाँच लाख तक का खर्चा आ सकता है। बावड़ी या स्टेप वेल है, कुआँ है तो उस पर दो लाख से दस लाख तक का खर्चा आ सकता है। आर I W M की सेंट्रल टीम ने ऐसे बहुत सारे साइट्स को चिन्हित कर रखा है जहाँ पे वाटर बॉडीज़ का ट्रांसफॉर्मेशन किया जा सकता है। उसके बाद वाटर मिशन के चौथे verticals efficient use of water को डिस्कस किया गया। पानी के एफिशिएंट यूज़ के लिए ज़रूरी है पानी के इस्तेमाल को रिड्यूस करना और पानी के इस्तेमाल को रिसाइकिल और रीयूज़ करना। पानी के कंजप्शन को रिड्यूस करने का एक आसान तरीका है एरोटॉस का यूज़ करना। एरोटॉस जो मात्र एक टैप के लिए जिसका खर्चा तीस रुपये आता है, लेकिन वो पानी के 90 परसेंट मिसयूज़ को रोकता है, कंजर्व करता है। तो इसके ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने पे बल दिया गया। पानी का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल इरिगेशन में होता है और इरिगेशन में पानी के कंजप्शंस को रिड्यूस करने के लिए दो तरीके अपनाने के लिए कहा गया, स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टम का इस्तेमाल करके और ड्रिप इरिगेशन सिस्टम का इस्तेमाल करके। पानी की रिसाइकलिंग और उसे रीयूज़ भी किया जा सकता है। घरों से और ऑफिस बिल्डिंग से निकलने वाला जो गंदा पानी होता है जिसमें फीकल कंटामिनेशन नहीं होता है, उसको ग्रे वाटर सिस्टम के माध्यम से रिसाइकिल किया जा सकता है और उसे फिर से इस्तेमाल करने लायक बनाया जा सकता है।
इसके बाद पानी के इस्तेमाल को रिड्यूस करने, रिसाइकिल और रीयूज़ करने से संबंधित जो उपकरण हैं उन पे आने वाले कॉस्ट को डिस्कस किया गया। जैसे एरोटोस को अगर इस्तेमाल किया जाता है तो प्रति घर करीबन दो सौ रुपये का मात्र खर्चा है। ग्रे वाटर रिसाइकलिंग पे डेढ़ लाख रुपए से दो लाख रुपए तक का खर्चा है और उसी तरीके से ड्रिप और माइक्रो इरिगेशन सिस्टम पे करीबन चालीस हज़ार रुपये पर एकड़ जो है खर्चा है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग को लेके गवर्नमेंट ने कई नियम तो बना रखे हैं, लेकिन अभी कई स्थानों पे इसका पूरी तरीके से पालन नहीं हो रहा है। इसके लिए और अधिक अवेयरनेस बढ़ाने की आवश्यकता है और नियमों को कड़ाई से पालन करवाने की आवश्यकता है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग पे आने वाले जो विभिन्न प्रकार के कॉस्ट हैं, खर्चे हैं, उनको भी डिस्कस किया गया। रेन वाटर हार्वेस्टिंग के क्या फ़ायदे हैं, ये डिस्कस किया गया। रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम की रेगुलर मेंटेनेंस की आवश्यकता है, इस बात पे भी बल दिया गया। अब मेन सवाल ये उठता है कि Rotary India Water Mission के तहत किए जाने वाले इन प्रोजेक्ट्स के लिए सोर्स ऑफ फंडिंग क्या है, कहाँ से पैसा आएगा इन सबको करने के लिए। तो एक तो सबसे अच्छा तरीका है सी एस आर, कारपोरेट जो घराने हैं उनसे उनकी जो सी एस आर स्कीम्स हैं उनके तहत ये प्रोजेक्ट कराए जा सकते हैं। रोटरी ग्लोबल ग्रांट्स या डिस्ट्रिक्ट ग्रांट्स के माध्यम से ये प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं, या अपने क्षेत्र में जो दान देने वाले फिलेंथ्रोपिस्ट्स हैं उनकी सहायता ली जा सकती है। क्लब के कंट्रीब्यूशन से कुछ प्रोजेक्ट हो सकता है, या फिर गवर्नमेंट के भी कुछ फंडिंग स्कीम्स हैं जिनके माध्यम से पता करके टाई अप करके ये प्रोजेक्ट्स किए जा सकते हैं। लेकिन ये एक सुझाव दिया गया कि जब प्रोजेक्ट्स किए जाएं तो उसमें पंद्रह परसेंट तक कम्युनिटी का कंट्रीब्यूशन ज़रूरी हो, क्योंकि कम्युनिटी जब कंट्रीब्यूट करती है तो इसके महत्व को समझती है। इसके लिए क्लब्स का कंट्रीब्यूशन कम से कम पच्चीस परसेंट हो और बाकी सिक्सटी परसेंट जो कंट्रीब्यूशन है वो स्पॉन्सरशिप के द्वारा हो। इसके बाद Rotary India Water Mission के तहत 2020 से 2025 के बीच में पाँच सालों में जो टारगेट सेट किए गए हैं इसके डिफरेंट वर्टिकल्स के, वो बताए गए कि दस हज़ार वाटरशेड स्ट्रक्चर्स का निर्माण करना है, पाँच हज़ार लाख लोगों को अवेयर करना है, दस हज़ार लेक्स, पॉन्ड्स और बावड़ीज़, वाटर बॉडीज़ का ट्रांसफॉर्मेशन करना है। इसके अलावा 25 लाख घरों में पानी के कंजप्शंस के प्रयास करने हैं, पंद्रह हज़ार ड्रिप और माइक्रो इरिगेशन सिस्टम के इंस्टॉलेशंस करवाने हैं और पाँच हज़ार साइट्स पे रिसाइकिल ग्रे वाटर के लिए इंस्टॉलेशंस देने हैं और रेन वाटर हार्वेस्टिंग के पचास हज़ार प्रोजेक्ट्स जो है वो इन पाँच सालों में करने हैं।
इन कार्यों के लिए निर्धारित किए गए चैनल पार्टनर्स को बताया गया और साथ में हर साल हर एक डिस्ट्रिक्ट में जो टारगेट सेट किए गए हैं उनको बताया गया। इस प्रकार काफ़ी महत्वपूर्ण और दिलचस्प प्रेजेंटेशन था जिसकी सभी ने भूरी भूरी प्रशंसा की। प्रेजेंटेशन के बाद पार्टिसिपेंट्स के जो क्वेरीज थे उनको सुना गया, सॉल्व किया गया और अंत में इस वेबिनार में सम्मिलित होने वाले सभी महानुभावों को धन्यवाद दिया गया और ये भी आग्रह किया गया कि सभी लोग अपने अपने क्लब्स में अन्य सदस्यों के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। अगर आपने भी इसे अंत तक देखा है तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।